नमस्कार दोस्तों, I am sure कि आपने कल न्यूज सुनी होगी कि जो disha ravi हैं toolkit case के मामले में यहां पर उनको बेल दे दी गई है। तो ये तो एक न्यूज हो गया। यहां पर आप देख भी सकते हो, Delhi court grants bail to disha ravi over scanty sketchy evidence. लेकिन यहां पर हमारा जो वीडियो है इसके अंदर हमें समझने की जरूरत है कि जो कोर्ट है दिल्ली के अंदर, सेशन कोर्ट के द्वारा यहां पर इस पूरे केस के अंदर क्या कहा गया है। ग्रांट तो किया गया है बेल, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारी चीजें हैं, चाहे Sedition को लेकर हो या फिर जो इंटरोगेशन किया जाता है पुलिस के द्वारा, हर एक चीज को लेकर पॉलिटी के हिसाब से आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले समझते हैं दोस्तों हुआ क्या है। तो आपको पता होगा कि disha ravi को बेंगलुरु से अरेस्ट किया गया था और दिल्ली पुलिस के द्वारा दिल्ली ले आया गया था। तो करीब 9 दिन तक वो कस्टडी में बनी हुई थी, 22 ईयर ओल्ड बताया जा रहा है। और फाइनली यहां पर कोर्ट ने उनको बेल दे दिया है। और जो कोर्ट है, ध्यान रखिएगा, ये हाई कोर्ट नहीं है, सेशन कोर्ट है, जिनके जज थे धर्मेंद्र राणा। तो यहां पर उन्होंने कई सारे ऑब्जर्वेशन दिए हैं। जो बेल प्लिया एप्लीकेशन फाइल किया गया था disha ravi की तरफ से, तो इसको लेकर तो काफी कुछ कहा गया है, लेकिन इसके साथ साथ Sedition के ऊपर भी कई सारी चीजें कही गई हैं जो कि हमारे लिए जानना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बेसिकली यहां पर जो कोर्ट का तर्क यह था बेल देने के लिए कि यहां पर जो प्राइमरी रीजन है, मतलब कि जो दिल्ली पुलिस को यहां पर एविडेंस देने चाहिए थे disha ravi के खिलाफ, यहां पर जिस तरह से उनको अरेस्ट किया गया था, तो वो एविडेंस कहीं से भी सब्सटैंशियल नहीं है, मतलब कि लैक ऑफ एविडेंस है। यहां पर दिल्ली पुलिस को एविडेंस जो देना चाहिए था वो दिल्ली पुलिस नहीं दे पाई है, क्योंकि मेन यहां पर आरोप यह लगाया जा रहा था कि disha ravi ने जो इंटरनेट के ऊपर toolkit में अपना पार्टिसिपेशन दिया है उसके थ्रू यहां पर 26 जनवरी का कहीं ना कहीं वायलेंस का लिंक बैठता है, ऐसा दिल्ली पुलिस का कहना था। लेकिन यहां पर कोर्ट का यह कहना है कि नहीं, आपने हमें कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं दिया है जिसके तौर पर हम क्लियर तौर पे कह सकें कि जो disha ravi का रोल था toolkit के अंदर, यहां पर 26 जनवरी को उसी की वजह से वायलेंस हुआ है। और ये मेन रीजन है, ये प्राइमरी रीजन है जिसकी वजह से कोर्ट ने यहां पर बेल दे दी है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि जो disha ravi हैं उनके ऊपर क्या-क्या आरोप लगाए गए थे, कौन-कौन से सेक्शंस लगाए गए थे आईपीसी के, आप यहां पर देख सकते हो। एक है सेक्शन 120 बी, बेसिकली ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी से रिलेटेड आपका सेक्शन है जो कि लगाया गया था। दूसरा काफी फेमस सेक्शन है, आपने सुना होगा सेक्शन 124 ए, ये Sedition से रिलेटेड है। देखिए नॉर्मली Sedition का सिंपल अर्थ ये होता है कि जब आप अपने सरकार के खिलाफ कोई विद्रोह करना चाह रहे हो, वायलेंस क्रिएट करना चाह रहे हो, इसको सिंपल तौर पर Sedition कहते हैं। तो ये ब्रिटिशर्स के समय से चलते आ रहा है। इसके ऊपर मैंने अलग से एक एमसीक्यू भी बनाया है, आप उसको लास्ट में सॉल्व करिएगा। इसके साथ साथ एक और सेक्शन लगाया गया है सेक्शन 153 ए, ये बेसिकली क्या कहता है कि हमारे देश के अंदर जो अलग-अलग ग्रुप्स हैं, चाहे रिलीजियस हो, रेस के बेसिस पर हो, प्लेस के बर्थ के बेसिस पर हो, इसको लेकर आपस में लोगों को लड़वाना, ये बेसिकली आता है आपका सेक्शन 153 ए। तो ये मेन तीन सेक्शन लगाए गए थे disha ravi के ऊपर, जो कि यहां पर कोर्ट ने खारिज कर दिया है। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कि कोर्ट का एक सबसे इंपॉर्टेंट जो कहना था वो ये था कि यहां पर जो डेमोक्रेसी है, स्पेशली जब हम लिबरल डेमोक्रेसी की बात करते हैं, तो ये लिबरल डेमोक्रेसी का जो आधार है वो free speech है और रूल ऑफ लॉ है। ये दो इंपॉर्टेंट चीज आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से लेट मी टेल यू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब भी आप डेमोक्रेसी की बात करिए, लिबरल डेमोक्रेसी की बात करिए, किसी भी विश्व के कोने में क्यों ना हो, तो यहां पर दो चीज सबसे इंपॉर्टेंट होती है। एक तो free speech होना चाहिए, यहां पर जो इंसान बोलना चाह रहा है, अभिव्यक्ति की जो आजादी है बोलने की, वो क्लियर तौर पर होना चाहिए, उसको सप्रेस नहीं करना चाहिए। और दूसरा है रूल ऑफ लॉ, जो कानून है उसके तहत चीजें चलनी चाहिए, ना कि यहां पर जो सरकार है उसकी मनमानी होनी चाहिए। तो ये मेन चीज है दोस्तों। आई होप कि यहां पर आपको जो कोर्ट का ये है आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट मुद्दे पर आते हैं जो कि कोर्ट का ध्यान गया था। एक है Sedition का मुद्दा। यहां पर सबसे पहले जो, अ, कोर्ट है उसने पिछले वाले सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था 1962 का ये जजमेंट था दोस्तों, Kedarnath versus state of Bihar, इसको रिलाई करते हुए यहां पर ये Sedition के ऊपर भी वापस से बयान दिया है। बेसिकली यहां पर कोर्ट का यह कहना था कि जो disha ravi का मामला है यहां पर किसी भी प्रकार से वॉयलेंस नहीं दिखता है। और ये जो Kedarnath versus state of Bihar है उसमें सुप्रीम के कोर्ट के द्वारा बोला गया था कि Sedition तभी चार्ज हो सकता है किसी भी पर्सन के ऊपर जब यहां पर वॉयलेंस जैसी चीजें फैलाने की कोशिश की गई हो या फिर वॉयलेंस हुआ हो। जब तक वॉयलेंस का आधार नहीं है उस चीज में तब तक आप किसी भी पर्सन के ऊपर Sedition नहीं लगा सकते, ऐसा यहां पर केस में जजमेंट था। और इसी को ऊपर, अ, अ, आधार बनाते हुए जो कोर्ट है, सेशन कोर्ट है दिल्ली का, उन्होंने यहां पर बयान दिया और यह कहा कि disha ravi का जो लिंक है वो कहीं से भी 26 जनवरी को जो वॉयलेंस हुआ था उसमें नहीं बैठता है और इसीलिए यहां पर उनको बेल देनी चाहिए। इनफैक्ट यहां पर यह भी कोर्ट ने कहा कि यहां पर 150 पर्संस को दिल्ली पुलिस ने इंटरोगेट किया था, अरेस्ट किया था, उनसे बातचीत की थी 26 जनवरी के इंसिडेंट को लेकर, लेकिन दिल्ली पुलिस कोई भी एविडेंस नहीं दे पाई कि ये जो 150 पर्संस हैं जिनके थ्रू यहां पर वॉयलेंस हुआ है उसका किसी भी प्रकार से disha ravi का लिंक दिखता है। disha ravi ने जो भी किया हो इंटरनेट के ऊपर, toolkit के ऊपर, उनका जो एक्शन है उसका डायरेक्ट संबंध वॉयलेंस से नहीं जोड़ता है बेसिकली। हाँ, हो सकता है कि वो जो toolkit है वहां पर कई लोगों ने उसको पढ़ा होगा, समझा होगा, लेकिन उसकी वजह से जो बाकी के लोग हैं जिन्होंने वॉयलेंस कर दिया वो एविडेंस नहीं दिखता है। और यही मेन चीज है आपको समझना है। और इसीलिए यहां पर कोर्ट ने क्लियर तौर पर कहा है कि जब तक वॉयलेंस यहां पर नहीं होता है किसी भी पर्सन के एक्शंस की वजह से, उसके स्पीच की वजह से, तब तक हम Sedition के अंदर उसको काउंट नहीं कर सकते। आई होप कि this thing is very clear. दूसरा यहां पर और एक और इंपॉर्टेंट चीज के मुद्दे के ऊपर ध्यान दिया गया है कोर्ट के द्वारा, वो है dissent is a sign of vibrant democracy.
कोई भी पर्सन जब डिसेंट करता है, सरकार के खिलाफ कोई बयान देता है, कुछ बातचीत करता है, तो उसको हम वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का हिस्सा मानते हैं। अगर कोई सरकार एक्शन ले रही है तो उसके खिलाफ लोग वॉइस नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएगा। सेम यही चीज आप अभी देख रहे होगे जिस तरह से स्टूडेंट्स का मामला है, ये भी तो कुछ वैसा ही है। स्टूडेंट अपने वॉइस को लेकर उठा रहे हैं, अपनी मांग रख रहे हैं, तो ये भी एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का हिस्सा है। इसको लेकर किसी के ऊपर Sedition नहीं चार्ज करना चाहिए। और डिसेंट, डिसएग्रीमेंट, ये जितनी भी चीजें होती हैं वो लेजिटिमेट मीन्स हैं यहां पर किसी भी स्टेट पॉलिसीज को अगर हमें इन्फ्लुएंस करना है। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि जो पर्सन है अगर वो अपनी बातों को रख रहा है वो एक तरह से साइन है। यहां पर अगर कोई पर्सन अवेयर है किसी टॉपिक को लेकर, किसी टॉपिक के बारे में बोलना चाहता है, तो ये हेल्दी और वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का ही हिस्सा है। इसके अलावा यहां पर कोर्ट ने यह भी चीज आर्ग्यूमेंट दिया है कि अगर कोई भी पर्सन अगर सरकार को डिफेंसिव में रखता है, मतलब सरकार के ऊपर कुछ बोलता है, तो यहां पर सरकार उसके ऊपर Sedition का चार्ज लगाकर उसको साइलेंस नहीं कर सकती है। और पहले के जितने जजमेंट्स हैं उसको एक तरह से फिर से आधार बनाते हुए यहां पर सरकार ने क्लियरली कहा कि वॉयलेंस एक सबसे बड़ा चीज होना चाहिए जिसकी वजह से तभी आप Sedition जैसी चीजें लगा सकते हो। कोर्ट फर्दर यहां पर एक और चीज बोला, यहां एक चीज आपने और देखा होगा, बार बार इंटरनेशनल ग्लोबल ऑडियंस का मामला आ रहा होगा कि सपोज भारत के अंदर कोई पर्सन है, अगर किसी इंटरनेशनल व्यक्ति से मदद लेता है तो क्या आप उसको Sedition के अंदर लाओगे? तो कोर्ट ने यहां पर क्लियर तौर पर कहा है कि अगर कोई भी भारतीय नागरिक अगर भारत में रह रहा है और वो ग्लोबल ऑडियंस से सपोर्ट लेना चाहता है ताकि यहां पर अपने बात को और ज्यादा बेहतर तरीके से रख सके, तो उस समय भी आप यहां पर उसको Sedition नहीं कह सकते, क्योंकि ये अभिव्यक्ति की आजादी है अंडर article 19, जिसमें क्लियर तौर पर जो, जो कम्युनिकेशन है वो ज्योग्राफिकल बैरियर्स के तौर पर नहीं देखना चाहिए। आप कम्युनिकेट कर रहे हो भारत के अंदर कर सकते हो और बाहर भी कर सकते हो, ऐसा यहां पर कोर्ट का आया है। तो I hope कि ये जो जितनी चीजें हैं जो जजमेंट के अंदर बोली गई हैं वो आपको यहां पर समझ में आ रहा होगा। और लास्ट में एक और चीज मैं आपको बता दूं, वो है कस्टोडियल इंटरोगेशन। तो बेसिकली यहां पर आप समझिए होता क्या है कि अभी तो बेल मिल गया, लेकिन 9 दिन से तो कोई पर्सन जो disha ravi है वो तो आपका इन, अ, अ, जेल के अंदर थी, इंटरोगेट किया जा रहा था उनको। तो यहां पर वो कितना हद तक सही है, क्या पुलिस ऐसा कर सकती है? क्योंकि एक बार तो आपने ऐसा कर दिया ना, वो जो समय व्यर्थ गया है उस पर्सन का, उसका क्या? तो यहां पर भी कोर्ट ने इस चीज को हाईलाइट किया है और यह कहा है कि जो toolkit की यहां पर बात हो रही है बार-बार, उस toolkit के अंदर अगर हम देखेंगे तो कहीं पर भी वॉयलेंस की चर्चा नहीं हुई है और इसलिए यहां पर कुछ भी ऐसा उसके अंदर गलत नहीं हम कह सकते कि उसकी वजह से यहां पर Sedition का केस होना चाहिए। इसके अलावा यह भी बोला गया, व्हाट्सएप ग्रुप का आपने सुना होगा, दिल्ली पुलिस ने disha ravi के ऊपर आरोप लगाया गया था कि यहां पर व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर उसको डिलीट कर दिया गया, कुछ चीजें उसमें से हटा दी गई, तो एक तरह से एविडेंस वगैरह चीजें हटाने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन यहां पर जो कोर्ट है उसका यह कहना है कि जब toolkit के अंदर ही ऐसा कुछ नहीं हमें देखने को मिलता है तो यहां पर व्हाट्सएप ग्रुप का रहना नहीं रहना ये अपने आप में मीनिंगलेस हो जाता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा यहां पर कोर्ट ने क्वेश्चन किया, दिल्ली पुलिस को क्वेश्चन किया कि क्या इस तरह की चीजों में आपको किसी पर्सन को कस्टडी में लेने की आवश्यकता है क्या, क्या आपको इसको इंटीग्रेट इंटरोगेट करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपने जो पूरा समय है वो एक तरह से किसी पर्सन के लिबर्टी को एक तरह से आपने डिप्राइव करने की कोशिश की है, जो कि शायद ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो क्लियरली यहां पर दिल्ली पुलिस के ऊपर एक काफी बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाया है कोर्ट ने, और यहां पर जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें थी जो कोर्ट ने मुद्दा उठाया disha ravi के बेल के अंदर, वो सभी कुछ मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं Sedition से रिलेटेड, इसको ध्यान से पढ़िएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से। तीन स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं, वहां पर मैं इसका एक्सप्लेनेशन भी डाल देता हूं अगर रिक्वायर होता है। तो यहां पर कई सारे एमसीक्यूज मैं डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.